फ्रेंड्स, मित्रों, आज 24 मार्च को World TB Day, विश्व TB दिवस मनाया जा रहा है संपूर्ण विश्व में और इसका मुख्य उद्देश्य TB रोग के संबंध में जनसाधारण को जानकारी दी जाए और उनमें जागरूकता पैदा की जाए, जिससे कि इस भयावह बीमारी से लड़ा जा सके और इसके ऊपर काबू पाया जा सके। ट्यूबरकुलोसिस एक बहुत प्राचीन रोग है और ऐसा अनुमान किया जाता है कि लगभग 9000 वर्षों से ये लोगों में होता आ रहा है। इसको विभिन्न नामों से जाना जाता है, जैसे कि consumption, phthisis, the white plague, Hindi में तपेदिक, यक्ष्मा इत्यादि। मुख्य रूप से ये बीमारी TB का रोग फेफड़ों को ग्रसित करता है, लेकिन शरीर का कोई भी अंग इससे बचा हुआ नहीं है, चाहे वो ब्रेन हो, उसके ऊपर की मेनिंजेस हो, आँख हो, नाक हो, कान हो, थ्रोट हो, हार्ट हो, liver, kidneys, intestines, bones, joints, skin, testis, ovaries, कोई भी अंग इससे होने से नहीं बच पाता है, कहीं भी बीमारी हो सकती है। विशेष बात यह है कि यदि किसी और अंग की बीमारी है तो उसकी डायग्नोसिस उतनी आसान नहीं होती जितनी कि फेफड़ों की TB की है, because क्योंकि फेफड़ों की TB एक्सरे और बलगम की जांच दो ऐसी जांचें हैं जिनके के द्वारा बहुत आसानी से की जा सकती है, जो कि अन्य अंगों में उतना ज़्यादा लाभदायक कोई और जांच नहीं होती है। ना ही एक्सरे बहुत ज़्यादा मददगार होता है, ना ही किसी अन्य प्रकार की जांच जैसे बलगम हो जाता है फेफड़ों में हो पाती है। परंतु दोनों बीमारियों का इलाज, चाहे वो फेफड़े हों चाहे वो दूसरे अंग हों, और या कभी-कभी ऐसे भी परिस्थिति होती है कि फेफड़ों के साथ-साथ दूसरे अंगों की भी बीमारी हो जाती है, जैसे फेफड़ों की बीमारी हुई और साथ में इंटेस्टीन्स की बीमारी हो गई, तो इलाज दोनों का सेम रहता है, उसमें कोई फ़र्क नहीं होता है, कॉमन इलाज है, उसी से दोनों बीमारियां ठीक हो जाती हैं। उसकी अवधि भी वही है, निरंतरता, रेगुलरिटी दोनों में चाहिए है। केवल यह है कि कुछ बीमारियां जैसे कि ब्रेन ट्यूबरकुलोसिस, मेनिंजियल मेनिंजाइटिस, जैसे कि बोन ट्यूबरकुलोसिस और ख़ासतौर से रीढ़ की ट्यूबरकुलोसिस, इनका इलाज कुछ ज़्यादा लंबे समय तक देना होता है, लगभग कभी-कभी साल या डेढ़ साल तक देना पड़ता है। परंतु कहीं की भी बीमारी हो, यदि ठीक से इलाज किया जाए तो वो ठीक हो जाती है। Diabetes, HIV, vitamin D deficiency, malnutrition, शराब सेवन, धूम्रपान, वायु प्रदूषण TB के होने में मददगार होते हैं। ये रोग हम आप किसी को भी हो सकता है। आइए हम सब मिलकर इस रोग से लड़ें जिससे इसके ऊपर नियंत्रण किया जा सके। Let all of us commit on this World TB Day to help fight and control this disease. Thank you. धन्यवाद।